नमस्कार दोस्तों, टोटल खबरी चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं मेघ सिंह भाटी। हमारे देश में आर्मी की नई भर्ती प्रक्रिया अग्निपथ को शुरू किया जा चुका है। वायुसेना में अग्निपथ भर्ती पंजीकरण शुक्रवार 24 जून 2022 से शुरू हो गया और आगे 1 जुलाई से भारतीय सेना यानी कि थल सेना से भी आवेदन शुरू हो जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आवेदन की बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करने वाले हैं अग्निवीर की सैलरी की। Agneepath scheme के तहत सेना में भर्ती होने वाले अग्निवीरों को हर महीने कितनी सैलरी मिलेगी और हर महीने उनके हाथ में कितनी सैलरी आएगी और रिटायरमेंट के बाद उन्हें क्या फायदे मिलने वाले हैं, ये सारा कुछ इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। सरकारी नोटिफिकेशन के अनुसार अग्निवीर स्कीम के तहत भर्ती होने वाले लोगों को हर महीने 30% सैलरी कट कर मिलेगी। नोटिफिकेशन के अनुसार पहले साल अग्निवीरों की टोटल सैलरी तीस हजार रुपये होगी। इसमें से सेवानिधि फंड के लिए तीस फीसदी यानी कि नौ हजार रुपये काट ली जाएंगे। इस तरह पहले साल अग्निवीरों की इन हैंड सैलरी इक्कीस हजार रुपये प्रति महीना रहेगी। हर महीने सेवानिधि फंड में जमा होने वाली रकम का भुगतान चार साल का कार्यकाल पूरा होने के बाद अग्निवीर को एक मुश्त किया जाएगा। नोटिफिकेशन के अनुसार दूसरे साल में अग्निवीरों की सैलरी में दस फीसदी इजाफा किया जाएगा। इससे दूसरे साल में टोटल सैलरी बढ़कर तैंतीस हजार रुपये हो जाएगी। इसमें से तीस फीसदी यानी कि नौ हजार नौ सौ रुपये सेवानिधि फंड में जाएंगे और अग्निवीरों को हर महीने तेईस हजार एक सौ रुपये मिलेंगे। तीसरे साल में अग्निवीरों की टोटल सैलरी बढ़कर छत्तीस हजार पाँच सौ रुपये हो जाएगी। इसमें से तीस फीसदी यानी कि दस हजार नौ सौ पचास रुपये सेवानिधि फंड के लिए होंगे और इन हैंड सैलरी पच्चीस हजार पाँच सौ रुपये होगी। चौथे व अंतिम साल में अग्निवीरों की टोटल सैलरी बढ़कर चालीस हजार रुपये हो जाएगी। चौथे साल के दौरान अग्निवीरों को हाथ में हर महीने अट्ठाईस हजार रुपये मिलेंगे और बाकी के बारह हजार रुपये सेवानिधि फंड में जमा होंगे। इस तरह पूरे चार साल के दौरान सेवानिधि पैकेज में अग्निवीर का कंट्रीब्यूशन पाँच दशमलव दो लाख रुपए यानी कि पाँच लाख दो हजार रुपए होंगे। सरकार भी इस फंड में अपनी ओर से इसके बराबर पाँच लाख दो हजार रुपए जमा करेगी। इस तरह चार साल का कार्यकाल समाप्त होने के बाद अग्निवीरों को एक मुश्त दस लाख चार हजार रुपए मिलेंगे। सरकार इसके अलावा भी अग्निवीरों को अन्य फायदे देने वाली है। सेवानिधि फंड के जमा होने वाली रकम पर सरकार ब्याज का भी भुगतान करेगी। ब्याज की जो दर है वो ईपीएफओ की pension scheme employee provident fund पर मिलने वाली ब्याज के बराबर होगी। मैं आपको बता दूं कि सेवानिधि फंड के एक मुश्त भुगतान पर अग्निवीर को इनकम टैक्स भी नहीं देना होगा। अग्निवीरों की बेसिक सैलरी पर स्टैंडर्ड इनकम टैक्स कानून लागू होंगे। तो दोस्तों, यह थी अग्निवीरों की सैलरी के बारे में पूरी जानकारी। अब इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करेंगे और मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ अलग जानकारी के साथ।